हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कक्षा 10 का चैप्टर नंबर वन, वास्तविक संख्याएँ, रियल नंबर। इसके हम करेंगे एमसीक्यूज यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसको बोला जाता है आपके बहुविकल्पी प्रश्न। इनके अंदर आपके पास चार ऑप्शन होते हैं और इन चारों ऑप्शंस को, इन चारों ऑप्शन में एक आपका जो ऑप्शन होता है वो करेक्ट होता है। तो देखते हैं इन सवालों को हम कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले इसके लिए हम देख लेते हैं कि हमारे पास जो रियल नंबर आपका जो नाम है इसके अंदर कैसे नंबर्स आपके आते हैं। तो सबसे पहले इसमें आप देखेंगे रियल नंबर जो है इसको बोला जाता है वास्तविक संख्याएँ, वास्तविक संख्याएँ। इसके बाद है हमारे पास नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर आपके होते हैं प्राकृत संख्याएँ, जो कि आपके पास शुरू होती हैं एक, दो, तीन, इस तरीके से आगे चलती हैं। फिर आपके पास आता है होल नंबर, जिसको हम बोलते हैं पूर्ण संख्याएँ, जो कि हमारी शुरू होती है जीरो, एक, दो, तीन, ये उसमें संख्याएँ आती हैं, आगे चार, पाँच, छः, इस तरीके से चलती हैं। फिर आपके पास आता है इंटीजर, जो कि बोला जाता है पूर्णांक। इंटीजर्स के अंदर आपके पास माइनस से लेके प्लस तक की सभी वैल्यूज़ होती हैं, तो आप लिखते हैं माइनस दो, माइनस एक, यहाँ पर आप शुरू करेंगे जीरो, एक, दो एंड सो ऑन। इसके बाद होती है हमारी रेशनल नंबर, जिसको हम बोलते हैं परिमेय संख्याएँ। परिमेय संख्याएँ जो होती हैं हमारी, उसमें हम क्या लिखते हैं, पी बटे क्यू की फॉर्म में लिखते हैं और क्यू जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपके पास आता है इरेशनल नंबर। इरेशनल नंबर होता है अपरिमेय संख्याएँ। अपरिमेय संख्याएँ आपकी होती हैं जिसमें आ, आपके पास इस तरीके से मिलती हैं आपको, जो प्राइम्स हैं वो आपको रूट में मिलेंगे, या फिर आप लिख सकते हैं पाई। ये जो संख्याएँ होती हैं हमारी, ये अपरिमेय कहलाते हैं, यानी कि जो वास्तविक संख्याएँ हैं वो किस किस से मिलके बनी है, परिमेय, आपकी परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर जो बनती है हमारी, वो कहलाती है हमारी वास्तविक संख्याएँ। परिमेय के अंदर आपके पास कौन-कौन से आ जाते हैं, पूर्णांक होते हैं, पूर्ण संख्या होती है और प्राकृत संख्या होती है। इसके बाद हम देखते हैं हमारा सवाल नंबर वन, जिसमें आपको बोला गया है कि फॉर सम इंटीजर, किसी पूर्णांक के लिए p और पाँच, देयर एग्जिस्ट यूनिक इंटीजर, एक ऐसा अद्वितीय पूर्णांक आपका एग्जिस्ट करता है जिसमें q और r आपका है इस तरीके से p minus Q R, p minus five Q plus R, possible values of r। आपको बताना है ये जो r है इसकी पॉसिबल यानी कि आपकी इसकी पॉसिबल वैल्यूज़ कितनी हो सकती हैं, जो कि आपको ये ऑप्शंस दिए हुए हैं। आपने हमारे जो पहला चैप्टर था उसमें आपने देखा होगा, यहाँ पर हमने किया था यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा आपने किया था इसमें, अगर आपको ध्यान है तो आपने वहाँ पर लिखा था कि a बराबर आपके पास था वहाँ पर बी क्यू प्लस में आर। ये जो आर होता है आपका, ये कहलाता हमारा रिमाइंडर यानी कि शेषफल। हमें यहाँ आर ही बताना है, ये रिमाइंडर है, शेषफल है, और शेषफल जो है वो किस किस के बीच में होता था आपका, यहाँ पर आप शेषफल को लिखते थे। शेषफल जो था आपका वो था जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर, या फिर हमारा होता था वो बी। इन दोनों के बीच में हमारा जो शेषफल था वो आता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बी जो हमारा दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, पाँच। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, बी है पाँच, तो जीरो से बड़ा या बराबर है आर और किससे छोटा है, पाँच से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच से छोटा आपके पास चार होता है, तो यहाँ पर आपके पास हो गया ये जीरो एक दो तीन चार, यानी कि यहाँ जो हमारा उत्तर होगा वो होगा हमारा डी। इसके बाद है हमारा क्वेश्चन एच सी एफ, आपको highest common factor H C F बताना है आठ, नौ और पच्चीस का। तो आठ का आप देखेंगे तो यहाँ आएगा आपका दो चौके आठ, दो दूनी चार, यानी कि दो की पावर तीन। इसके बाद नौ का अगर हम देखें तो तीन तीय नौ। इसके बाद अगर आप देखेंगे पच्चीस का तो ये आएगा पाँच की पावर दो। आप देख सकते हैं दो की पावर तीन, तीन की पावर दो और पाँच की पावर दो। यहाँ पर हमारे पास किसी में भी हमारा कॉमन फैक्टर नहीं आ रहा है इन तीनों संख्याओं में से, तो हमारा जो उत्तर होगा यहाँ पर वो होगा हमारा डी, यानी कि एक। Which of the following is not irrational, हमें ये बताना है कि इसमें से कौन सा अपरिमेय नहीं है। अपरिमेय हमारे पास अपरिमेय कौन सा नहीं है? तो आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ है दो माइनस रूट तीन गुणा में दो। अगर कोई भी दो हमारे पास गुणा होते हैं एक अपरिमेय और एक परिमेय, तो वो हमारे पास क्या आता है? अपरिमेय। तो ये अपरिमेय आता है और हमें बताना है जो अपरिमेय नहीं है, तो ये नहीं हो सकता। यहाँ पर भी एक अपरिमेय और एक परिमेय है तो ये भी नहीं हो सकता। इसके बाद अगर हम सी को हल करें तो सी में आपको ये दिया हुआ है रूट दो माइनस रूट तीन, रूट दो प्लस में रूट तीन। जब हम इसको हल करेंगे रूट दो का स्क्वायर माइनस में रूट तीन का स्क्वायर, तो ये हमारे पास आ जाएगा दो माइनस में तीन यानी कि माइनस का एक। तो ये हमारे पास जो है परिमेय आ गया है यहाँ पर। तो ये हम बोल सकते हैं कि ये क्या नहीं है, अपरिमेय नहीं होगा। तो हमारा उत्तर है यहाँ पर सी। इसके बाद है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोडक्ट हमें बताना है, गुणनफल बताना है किसका, परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होगा। परिमेय और अपरिमेय का गुणनफल हमेशा अपरिमेय ही आता है। ये आपको ध्यान रखना है कि परिमेय और अपरिमेय का आप जोड़ें या माइनस करें या गुणा करें तो हमेशा आपके पास यहाँ क्या आएगा, अपरिमेय ही आता है। तो यहाँ हमें गुणनफल पूछा था तो गुणनफल भी अपरिमेय होगा। इसके बाद आपके पास आता है पाँचवें नंबर पे, जिसमें आपको बोला गया है कि जोड़ क्या होगा, परिमेय और अपरिमेय को जोड़ने पर क्या आता है, परिमेय, अपरिमेय या दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो हमें पता है परिमेय नहीं आ सकता, दोनों एक साथ कभी नहीं हो सकते, वास्तविक संख्या होती है वो, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो परिमेय और अपरिमेय जो है जोड़ने पर वो क्या आती है, अपरिमेय आती, इरेशनल नंबर आता है। तो इसका उत्तर है बी। फिर हमसे बोला गया है कि अगर हम दो अलग-अलग इले जो अपरिमेय संख्याएँ हैं उनका गुणनफल क्या होता है, हमेशा क्या होता है, दो अलग-अलग अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल क्या होता है। तो अलग-अलग आप ले सकते हैं, रूट पाँच ले लिया हमने और रूट सात ले लिया। इनका गुणनफल पूछा है तो आपको पता है यहाँ आ गया रूट में पैंतीस। तो ये कैसी संख्या आई है, अपरिमेय यानी कि इरेशनल नंबर। तो छठे का आपका उत्तर होगा इरेशनल। इसके बाद है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें आपसे बोला गया है कि अब दो अपरिमेय संख्याओं का जोड़ हमेशा क्या होगा। दो अपरिमेय संख्या आप ले लीजिए यहाँ पर, तो इनका जोड़ जो है वो भी क्या आएगा आपका, अपरिमेय ही होता है। आप चाहे सेम ले सकते हैं, यहाँ पर हम सेम ले लेते हैं तो ये हो गया दो रूट दो। तो ये भी अपरिमेय आया है, इसलिए हम इसको बोलेंगे इरेशनल। इसके बाद आता है हमारे पास बी अगर तीन है तो उसको हम पूर्णांक के रूप में कैसे दर्शा सकते हैं। तो बी अगर तीन है तो आप रखेंगे तीन है तो आपके पास तीन के मल्टीपल्स, तीन के गुणनफल सारे आएंगे। तो आप क्यू के प्लेस पे अगर वन रखते हैं तो यहाँ हमें मिलता है थ्री। अगर बी तीन है आपका तो आप इंटीजर्स को कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, आपको पता है इंटीजर्स आपके पास होते हैं वन, आपके पास इंटीजर्स जो है माइनस से प्लस तक जाते हैं। तो आप यहाँ पर अगर आप लिखते हैं क्यू बराबर एक तो आपको मिलेगा तीन चार पाँच। अगर आप लिखते हैं क्यू बराबर दो तो यहाँ आपको मिलता है छः सात आठ। तो आपके पास आप देखेंगे कि पहला ए नंबर जो है इससे हमें सारे क्या मिल जाते हैं, पूर्णांक मिल जाते हैं। अगर आप नेगेटिव माइनस वाली संख्याएं रखेंगे क्यू के प्लेस पे तो आपको माइनस में मिलना शुरू हो जाएंगे। इसके बाद हमारे पास आता है नौवां सवाल, जिसमें आपको बोला गया है कि अगर दो आपके पास गुणनफल निकालना है, तीन लगातार जो धनात्मक पूर्णांक है वो किससे डिवाइड होते हैं, उनका जो गुणनफल है वो किससे डिवाइड होगा। तीन लगातार जो संख्याएं हैं पूर्णांक, तो हम मान लेते हैं तीन लगातार पूर्णांक जो होंगे, मान लीजिए वन टू थ्री। इसने कहा इसको हम किससे भाग दे सकते हैं, इनका जो गुणनफल होगा, गुणनफल कितना आ गया इनका सिक्स, तो ये किससे डिवाइड हो रहा है हमारा सिक्स से। आप और कोई भी संख्या ले सकते हैं, हमने ले लिया मान लीजिए दो तीन चार, क्योंकि तीनों संख्याएं लगातार होनी चाहिए, तो दो तीन छः, छः चौके चौबीस, ये भी आप देख सकते हैं छः से डिवाइड है। इसी तरह आप कोई भी संख्या लेंगे यहाँ पर तो तीन, लेकिन वो तीन संख्याएं क्या होनी चाहिए, लगातार होनी चाहिए। तो मैंने ली ग्यारह बारह तेरह, तो आप देखेंगे ये भी हमारी छः से डिवाइड होती है। तो यहाँ हमारा जो उत्तर होगा वो होगा बी। इसके बाद है आपको बोला गया है कि ये जो सेट है वो क्या रिप्रेजेंट यानी कि क्या दर्शाता है। तो जीरो से शुरू होने वाला मैंने आपको बताया था होल नंबर यानी कि पूर्ण संख्याएं, तो इसका उत्तर होगा आपका ए। इंटीजर होता है पूर्णांक, नेचुरल नंबर का मतलब प्राकृत और इवन का मतलब है सम संख्या। लेकिन हमें पता है जीरो एक दो तीन चार ये सारी हमारी कैसी होती हैं, पूर्ण संख्याएं होती हैं। इसके बाद है कि हमें वो नंबर बताना है जो ग्यारह से भाग हो सके, ग्यारह से डिवाइड होने वाला नंबर कौन सा होगा। तो ग्यारह से जब भी आपको डिवाइड करना है तो आप ऐसा नहीं है कि हर एक संख्या को ग्यारह से यहाँ पर भाग देकर देखेंगे, नहीं, आपको क्या करना है, आपको संख्या का इवन प्लेस और ऑड प्लेस को माइनस करने पर अगर हमारे पास 11 से भाग हो तो वो संख्या 11 से भाग हो जाएगी। जैसे कि इवन प्लेस हम देखेंगे यहाँ है चार और दो तो चार और दो को जोड़ा तो आ गया छः। और ओड ओड नंबर पे कौन से हैं? पहले नंबर पे और तीसरे नंबर पे है एक और पाँच तो ये आ गया छः। अब जो इवन और ओड का जो माइनस करने पर अगर वो 11 से भाग जाता है तो हमारा वो डिविजुअल होगा। तो आपने देखा ज़ीरो आ रहा है इनका तो ज़ीरो बटे ग्यारह आपका ज़ीरो यानी कि भाग जा रहा है आपका। तो यहाँ आप क्या लिख सकते हैं, इसका उत्तर होगा बी। इसी तरह आप इन संख्याओं को चेक कर सकते हैं, ए सी डी को, ये आपकी ग्यारह से भाग नहीं होंगी। इसके बाद बारहवां सवाल है आपके पास, जिसमें आपको बोला गया है कि एलसीएम निकालना आपको नंबर दिया हुआ है एक्स और वाई। वाई जो है किसका गुण मल्टीपल है, गुणनफल किसका आपका मल्टीपल एक्स का। अगर y x का मल्टीपल है तो एलसीएम क्या होगा? ये आपके पास डी ऑप्शन में दे रखा है x बटे वाई। अगर मान लीजिए आपके पास x और y में आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे x और y पाँच और दस मान लेते हैं हम, कोई भी आसान सी संख्या। हमने दोनों ऐसी क्यों मानी, क्योंकि y जो है x का मल्टीपल है, तो यहाँ पर जो हमने y लिखा उसमें x आना चाहिए आपका। तो आपके पास अगर हम इनका एलसीएम लेते हैं तो आपको पता है इनका एलसीएम आपका कितना आ जाएगा, दस। तो यहाँ पर ये क्या आता है हमारा दस, क्या मान रहे थे हम y को, और ये था x। तो आपका आंसर क्या बन रहा है यहाँ पर, b। इसके बाद आप लिख सकते हैं यहाँ पर तेरहवें सवाल में देखेंगे, इसमें पूछा गया है सबसे बड़ा नंबर बताइए जो कि इनको डिवाइड करे, और डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो इसका शेषफल है वो सात, ग्यारह और पंद्रह आ जाए। इस सवाल में आपको बोला गया है कि आपको डिवाइड करने पर ये क्या नंबर दे दे, सात, ग्यारह और पंद्रह। तो आप इसको देखेंगे तो आपको क्या करना है, आप हर एक संख्या को नहीं करेंगे इसमें, आप सिर्फ क्या करेंगे, जो भी आपका शेषफल आता है उसको आपको माइनस करना है पहले। तो ये आता है तीन सौ इक्यानवे, चार सौ छत्तीस को अगर हम भाग कर रहे हैं उस संख्या से तो आपके पास शेषफल आता है ग्यारह। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो यह आ गया आपका चार सौ पच्चीस। इसके बाद है पाँच सौ बयालीस माइनस में पंद्रह, माइनस करने पर आपको मिलता है यहाँ पर पाँच सौ सत्ताईस। हमें क्या करना है, इन सभी का एच सी एफ निकालना, वही हमारा उत्तर होगा, तीन सौ इक्यानवे का, चार सौ पच्चीस का और पाँच सौ सत्ताईस का। एच सी एफ हम सभी को निकालना आता है तो इसका उत्तर होगा हमारा सत्रह, यानी कि ए। इसके बाद आपको बोला गया है कि आपके पास क्लास टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपके पास 312, 260 और एक सौ छप्पन विद्यार्थी हैं।
और buses are to be hired to take the student to a picnic. और एक बस हायर की गई है जो इन स्टूडेंट्स को, विद्यार्थियों को कहाँ लेके जा रही है, पिकनिक पर। हमें मैक्सिमम नंबर निकालना है स्टूडेंट्स का who can sit in a bus if each bus takes equal number of student. इन्होंने बोला है कि बसेस को हायर किया गया है स्टूडेंट्स को पिकनिक पर ले जाने के लिए, तो हमें वो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट बताना है जो कि आपके पास बस में who can sit in a bus if each bus takes, एक बस में आपके पास कितने बच्चे बैठ सकते हैं और सभी बसेस में जो विद्यार्थी हैं वो क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। मैक्सिमम आपका पूछा गया है, क्या तो आपको लिस्ट पूछते हैं या मैक्सिमम पूछते हैं। मैक्सिमम जब भी पूछा जाए आपसे तो आपको वहाँ पे क्या निकालना होता है, आप उसका निकालते हैं वहाँ पर एच सी एफ। तो आप एच सी एफ निकालेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 312, 260, 156। तो जब आप इसका एच सी एफ निकालेंगे यहाँ पर तो वो आपके पास आ जाएगा यहाँ पर बावन। इसका मतलब इसका उत्तर होगा हमारा ए। नेक्स्ट है, आपको बोला गया है दो पॉजिटिव धनात्मक पूर्णांक हैं ए और बी, रिटर्न एज ए जो है वो लिखा हुआ है हमारे पास, यहाँ हमारे सवाल में थोड़ी मिस्टेक दी हुई है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं एलसीएम आपको फाइंड करना है ए बी का, तो आपको बता देते हैं, थोड़ा सवाल को आप सही कर लीजिए। यहाँ है, आप इसको लिखेंगे x की पावर वन, y की पावर वन, ये पावर में आपके पास a जो है x y दिया हुआ है और b दिया हुआ है आपको x y की दो। ये आप संख्याएँ सही कर लेंगे इसको। यहाँ पर a और b दो आपको दिए हुए हैं पूर्णांक, पॉजिटिव धनात्मक पूर्णांक दिए हुए हैं और आपको बोला गया x और y जो है आपके प्राइम नंबर्स हैं, अभाज्य संख्याएँ हैं। तो आपको बताना है then H C F is also, आपको ये बताना है कि जो फाइन आपको निकालना है एलसीएम, ए और बी का एलसीएम। ए और बी का जब आप एलसीएम निकाल रहे हैं यहाँ पर तो आप देखेंगे इसमें आपके पास यहाँ x की पावर एक है और यहाँ भी एक है तो x आ गया, यहाँ x की पावर एक है, यहाँ दो है, जो मैक्सिमम पावर होती है हमें एलसीएम में वो लेना होता है। तो आपका जो यहाँ आंसर बना एलसीएम वो बना आपका बी। इसके बाद है आपका सवाल नंबर 16 जिसमें आपको बताना है एक्सप्रेस अठानवे, हमें अठानवे को प्राइम्स के गुणनफल के रूप में दिखाना है। तो आप क्या करेंगे, अठानवे के जब आप गुणनफल बनाएँगे तो यहाँ आपके पास आएगा तो आपने देखा यहाँ पर जो हमारे प्राइम्स का गुणन प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स बना है वो आपका क्या बनता है यहाँ पर सात का स्क्वायर गुना में दो। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास आ रहा है सी में। इसके बाद है हमारा सत्रहवां सवाल जिसमें आपको बोला गया है three farmers have this wheat respectively, तीन किसान हैं जिनके पास 490 किलो, 588 किलो और दो सौ आठ सौ बयासी किलो गेहूं है। Find the maximum capacity of bag so that the wheat can be packed in exact number of bags. हमें वो हर एक बैग की मैक्सिमम कैपेसिटी बतानी है जिससे कि जो गेहूं है वो पैक किए जा सकें हर एक बैग में एग्जैक्ट नंबर ऑफ बैग्स में। तो आपको ये बताना है और हमें मैक्सिमम कैपेसिटी पूछी गई है, इसका मतलब हमें क्या निकालना है वहाँ पे एच सी एफ आपको फाइंड करना है। तो आप एच सी एफ निकालेंगे किस किस का, 490 का, 588 और 882। तो यहाँ से जब आप इस सवाल को एच सी एफ निकालेंगे तो आपके पास उत्तर बनेगा, यहाँ पर एच सी एफ आएगा अठानवे के जी। तो इसका उत्तर होगा ए। इसके बाद है, या फिर आप डायरेक्ट भी देख सकते हैं, आपको पता है 200 हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल रहे हैं तो जो फैक्टर आता है वो आपका सभी को डिवाइड करना चाहिए। 200 इनमें से किसी को डिवाइड नहीं कर रहा है, 200 कभी नहीं हो सकता आपका। इसी तरह आप 290 देखेंगे, 290 आपका 490 को नहीं डिवाइड करेगा तो ये 290 भी नहीं हो सकता। साढ़े तीन सौ जो है वो भी 490 को डिवाइड नहीं कर रहा तो ये भी नहीं हो सकता। तो आपका डायरेक्ट आंसर यहाँ पे आ जाता है अठानवे। ऑप्शन से भी हम यहाँ पर टिक कर पा रहे हैं। इसके बाद अठारहवां सवाल है, कुछ इंटीज पूर्णांक पी के लिए every even integer is of the form. कुछ अगर हम इंटीजर्स ले रहे हैं, पूर्णांक ले रहे हैं पी के फॉर्म में, तो प्रत्येक जो सम पूर्णांक है वो किस फॉर्म में लिखा जाएगा। आपको पता है कि अगर p हम कुछ पूर्णांक बोल रहे हैं तो p हम वन भी ले सकते हैं, टू भी ले सकते हैं। अगर हम वन रखते हैं तो कैसा बनना चाहिए, हमें सम पूर्णांक बनना चाहिए। तो आपने जब यहाँ पे रखा p बराबर वन, तो आप देखेंगे a में अगर हम रख रहे हैं तो टू प्लस में वन यानी कि थ्री। अगर मैं p बराबर दो रखूँ यहाँ पे तो आपका बनेगा दो गुना में दो प्लस में एक यानी कि आपके पास आता है पाँच। तो ये तो सम नहीं है तो ए ऑप्शन नहीं हो सकता। फिर हम बी में रख के देख लेते हैं, एक रखा तो बना दो, दो रख के देखा तो बना हमारा चार। इस तरीके से तीन रखेंगे, चार रखेंगे तो सब में हमें क्या मिल रहा है, सम संख्याएं मिल रही है, तो उत्तर होगा हमारा बी। इसके बाद हमारे पास आता है ऐसी कुछ पूर्णांक p जिनके लिए आपका जो पूर्णांक है वो कैसा बन जाए, ओड बन जाए, यानी कि आपके पास क्या आ जाए वहाँ पे विषम संख्या हो, तो उसको हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो उसको लिखने के लिए आप उसको लिख सकते हैं, ओड में आना चाहिए आपका, और p आप इवन भी ले सकते हैं ओड भी। तो हम अगर वन लेते हैं तो ए ऑप्शन में अगर चेक करें तो ये आ जाएगा टू प्लस वन यानी कि थ्री, और अगर हम p दो लेते हैं तो ये आ जाएगा two plus two into two plus one यानी कि फाइव। आप देखेंगे ओड नंबर आ रहा है, विषम संख्या आ रही है, तो उत्तर होगा ए। इसके बाद है हमारे पास बीस नंबर के सवाल में कि अगर एम स्क्वायर माइनस वन है वो आठ से डिविजिबल है तो m क्या होना चाहिए। M के जगह पे अगर हम इवन कह रहा है सम पूर्णांक है या विषम पूर्णांक है या प्राकृत संख्या या फिर पूर्ण संख्या है। M अगर मैं इवन नंबर लेती हूँ, यहाँ पर हमने ले लिया दो, अगर हम दो लेते हैं तो यहाँ बनेगा ये एम स्क्वायर माइनस वन जो है वो क्या आ गया चार माइनस एक जो कि बना तीन, तीन आठ से भाग नहीं जाता है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है आपका, यानी कि इवन नंबर नहीं हो सकता। अब अगला जो हमारा था ऑप्शन उसमें बोला गया और विषम संख्या है, तो एम वन ले लेते हैं तो वन माइनस वन हो गया जीरो, जीरो आपका चला जाएगा आठ से। अगर मैं एम बराबर दो ले लेती हूँ, यहाँ पर ओड बोला है तो हम दो नहीं ले सकते, हम ले लेते हैं तीन। तीन जब हमने रखा एम स्क्वायर माइनस वन में तो ये बना नौ माइनस एक यानी कि आठ, आठ आठ से भाग चला जाएगा पूरा पूरा। इसी तरह आप पाँच रख के देख लीजिए तो ये बना पच्चीस माइनस एक यानी कि चौबीस, ये भी आठ से भाग जाता है, तो इसका मतलब हमारा जो आंसर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट है आपके पास दो पॉजिटिव धनात्मक पूर्णांक है ए और बी, इनको हम दर्शा सकते हैं। ए जो हमारा दे रखा है एक्स वाई की पावर तीन, इसी तरह आपको बी दिया हुआ है एक्स की पावर चार वाई की पावर दो और यहाँ है जेड। इसको आप सही कर लेंगे इन संख्या ए और बी को। ए आपका करेक्ट है, बी आप करेक्ट कर लेना। ये आपके ए और बी है। इसका हमें क्या पूछा गया है, एलसीएम ए और बी का। तो आप देखेंगे x की हाईएस्ट पावर कितनी आ रही है यहाँ पर चार, y की हाईएस्ट पावर तीन और z की हमारे पास है हाईएस्ट पावर वन। तो आपके पास एलसीएम बना है x की चार, y की तीन और z। ये आपका उत्तर है। इसके बाद हमारे पास है बाईस नंबर पे सवाल, जिसमें आपको बोला गया है p और q दो धनात्मक पूर्णांक हैं जिनको हम दर्शा सकते हैं। P जो है ए बी का स्क्वायर है और क्यू जो है हमारा वो आपको दे रखा है यहाँ पर ए की तीन बी, ये आप यहाँ सही कर लेंगे, ये ए है आपका, ये जहाँ भी आपको सी दिख रहा है वो ए है। तो आपको एलसीएम निकालना है पी और क्यू का। तो आप देख लेंगे जो भी हाईएस्ट पावर है वो लेंगे, ए की हाईएस्ट पावर है तीन और बी की हाईएस्ट पावर है दो, तो हमारा जो एलसीएम बनेगा वो ये बनेगा। तो यहाँ पर हमारा उत्तर होगा सी। इसके बाद हमारा सवाल है तेईसवां, जिसमें आपको बोला गया है कि ए जो है दो धनात्मक पूर्णांक है ए और बी, जिनको जिनमें हमें ए दर्शाए गए हैं एक्स वाई की तीन से और बी जो है वो दर्शाया गया है एक्स की चार वाई की दो जेड से। इसके बाद आपको बोला गया है कि प्राइम नंबर्स हैं, अभाज्य संख्याएँ हैं और एच सी एफ आपको इनका निकालना है, किसका, ए और बी का। ए और बी का अगर हम निकालेंगे एच सी एफ तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ दिया हुआ है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो कॉमन है दोनों में, यहाँ एक्स है यहाँ एक्स की चार है, यानी कि हमारे पास जो कॉमन आ रहा है यहाँ पर वो आता है एक्स। इसके बाद यहाँ वाई की तीन है, यहाँ वाई की दो है, तो दोनों में क्या आ रहा है, वाई की दो। जेड हमारा इसमें नहीं आ रहा है तो हम जेड नहीं लेंगे, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, एक्स वाई स्क्वायर। इसके बाद पच्चीसवें सवाल में आपको बोला गया है, सॉरी चौबीसवें सवाल में आपको बोला गया है लार्जेस्ट सबसे बड़ा नंबर बताइए जो आपका साठ और पिचहत्तर को भाग कर दे और उसके बाद जो हमारा शेषफल है वो आठ और दस आ जाए। तो हम किससे भाग करें कि हमारा शेषफल आठ, साठ को भाग करने पर आठ आए और पिचहत्तर को भाग करने पे दस आए। आप देख सकते हैं दो सौ साठ बड़ी संख्या है इन, तो आप जब इनको भाग करेंगे तो साठ और पिचहत्तर रह जाएगा, दो सौ साठ नहीं हो सकता। इसके बाद आपके पास है पिचहत्तर, पिचहत्तर को अगर आप साठ से भाग करते हैं तो साठ ही आएगा, आठ नहीं बचता, तो ये भी नहीं हो सकता। फिर है पैंसठ, साठ इससे छोटा है तो साठ इसका आ जाएगा, ये भी नहीं हो सकता। हमारा उत्तर बचा यहाँ पर एक ही, जो कि है डी। <coughs> या फिर आप इसका एच सी एफ निकाल लीजिए। दूसरा तरीका ये है कि हम इसका एच सी एफ निकाल लें, तो वहाँ से भी हम बता सकते हैं कि हमारे पास जो इसका आंसर होगा वो क्या होगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपका, आप इनका एच सी एफ निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है आपका लिस्ट नंबर, छोटे से छोटा नंबर बताइए जो कि divisible by all the number from one to five. वह छोटे से छोटा नंबर जो एक से पाँच तक की सभी संख्याओं को भाग चला जाए जिससे। तो आप यहाँ क्या करेंगे, एक से पाँच तक की सभी संख्याओं को भाग कर दें, यानी कि अगर हम पाँच लेते हैं तो ये दो, तीन और चार से नहीं जाता है आपका। इसके बाद है अगर हम साठ देखें तो साठ के अगर आप फैक्टर बनाते हैं तो यहाँ पर आता है तीस, पंद्रह, तो यहाँ हमारे पास क्या आता है, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच। आप देखेंगे इस वन भी लिख सकते हैं हम, पाँच से गया तो आप देख सकते हैं वन से भी जा रहा है ये, टू से भी जाएगा, फोर से भी जाएगा आपका, थ्री से भी और फाइव से भी। तो वन से फाइव तक सभी संख्याओं से भाग जा सकता है, तो हमारा उत्तर होगा बी। इसके बाद है हमारे पास छब्बीसवां सवाल, जिसमें आपको बोला गया है वह छोटे से छोटा नंबर बताइए जो डिवाइड कर दे एक से आठ तक की सभी संख्याओं को। एक से आठ तक की सभी संख्याओं को करना है तो आपके पास एट से एक से आठ तक आपके पास ओड संख्याएं भी होती हैं और ये आठ जो है इवन संख्या है। इसके बाद हम वैसे ही निकालेंगे, आपको बताया गया था कि एलसीएम आप निकाल लीजिए, तो आप एलसीएम निकाल के देखेंगे। यहाँ पर 840 का हम निकाल लेते हैं तो ये आता है आपका 420, फिर दो से करेंगे तो 210, फिर तीन से करेंगे 70, फिर सात से करेंगे तो 10, फिर दो से कर रहे हैं तो पाँच और एक। तो यहाँ मिला हमें एक दो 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 तीन सात पाँच। तो आप देखेंगे एक से भी जा रहा है ये, दो से भी, तीन से भी आपका, चार से भी, पाँच, छः से भी जाता है, सात से भी जा रहा है, आठ से भी जाता है आपका, और एक से आठ तक ही बताना था, तो हमारा जो उत्तर होगा यहाँ पर वो होगा ए। इसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास रेशो बताना है आपको एलसीएम और एचसीएफ का। तो एलसीएम हम निकालेंगे यहाँ पर, तो एलसीएम आप देखेंगे पाँच, पंद्रह और बीस का कितना आ जाता है आपके पास। आप क्या करेंगे, अलग-अलग निकाल लीजिए अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो। पंद्रह का होगा पाँच और तीन, ट्वेंटी का होगा आपका दो गुणा दो गुणा पाँच। तो आप जब इनका एलसीएम लेते हैं तो आप क्या लिखेंगे, पाँच की पावर यहाँ एक एक एक, तो आप लिखेंगे पाँच। दो की पावर आपके पास है दो और तीन की पावर है एक। तो ये बना आपके पास पाँच चौके बीस, बीस दिए साठ, एलसीएम तो आता है साठ। इसी तरह अगर हम एचसीएफ देखें, यानी कि जो तीनों में कॉमन है, तो एक तो पाँच कॉमन है, सिर्फ पाँच ही कॉमन है आपका। अब एलसीएम और एचसीएफ का हमें अनुपात निकालना है, तो आप लिखेंगे साठ अनुपात में पाँच। तो आप देखेंगे पाँच से भाग जाता है ये, तो ये बनेगा बारह अनुपात एक, यानी कि उत्तर आता है इसका डी। इसके बाद अट्ठाईसवें नंबर पे सवाल है जिसमें आपको बोला गया है सतानवे बटे में दो गुणा में पाँच की पावर चार। तो आपको ये बताना है कि जो डेसिमल दशमलव है वो हमारे पास ये जो परिमेय नंबर दिया हुआ है वो कब जाकर आपका ख़त्म हो जाएगा। आप इसको लिख सकते हैं। यहाँ हम दो और पाँच को पावर सेम कर लेते हैं तो हमें नीचे किससे गुणा करना होगा, दो की पावर तीन, एक हमारे पास पहले से है तो दो की पावर तीन से गुणा और भाग कर देते हैं दो की पावर तीन से। तो ये आपके पास बनेगा सतानवे गुणा में आठ और ये नीचे आपके पास बन गया दस की पावर में चार। तो यहाँ आप जब इसको गुणा करेंगे ये आपके पास आ गया ये संख्या। तो आप देख सकते हैं कि डेसिमल प्लेसेस में ये आपके पास कितना जाता है। तो यहाँ पर आप अपना आंसर लिख सकते हैं जिसका, जिसमें आपके पास आता है ये point zero seven seven six. तो यहाँ पर कब ये आपका टर्मिनेट हो जाता है, आपका ये टर्मिनेट कब होता है ये, जब आपके पास चार डेसिमल प्लेसेस तक आता है ये। इसके बाद है आपको बताना है कि गुणनफल दो लगातार नेचुरल प्राकृत संख्याएँ हैं, अगर हम उनका गुणा करें तो वो किसके बराबर होगा, अभाज्य संख्या के, सम संख्या के, विषम संख्या के या सम और विषम दोनों। तो आप लेके देख लीजिए, दो लगातार चाहिए आपको तो ये तो आ रही है सम संख्या, दो तीन लेते हैं तो ये भी आ रही है आपके पास सम संख्या, तीन चार लेते हैं तो ये भी आ रही है सम संख्या। तो हमने देखा कि हमारे पास जो आंसर बन रहा है यहाँ पर वो बनता है आपका सम संख्या। इसके बाद आप देखेंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें आपको बोला गया है तीसवें सवाल में कि आपके पास ए जो है वो है दो एन प्लस में तेरह और बी जो है वो है एन प्लस में सात। तो एन आपका दिया हुआ है प्राकृत संख्या, तो आपको बताना एच सी एफ क्या होगा। अगर मैं एन एक ले लूँ क्योंकि प्राकृत संख्या है तो ए क्या बनेगा यहाँ पर पंद्रह और बी बनेगा आपका आठ। तो एच सी एफ क्या बनेगा आपका, दोनों में आपके पास कुछ भी कॉमन नहीं होता है तो वो आता है एक। तो इसका मतलब हमारे पास उत्तर होगा इसका बी।
इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसमें आपको बोला गया है कि कोई भी नंबर वो है, नंबर जो है आपका वो चार पी प्लस तीन की फॉर्म में है और पी जो है पूर्ण संख्या है तो वो हमेशा क्या दिखाएगी आपको? सम, विषम सम, विषम दोनों या फिर तीन का मल्टीपल। तो हम रख के देख लेते हैं, पूर्ण संख्या है तो p बराबर आप जीरो रख सकते हैं तो ये बनेगा, आपने जब p बराबर जीरो रखा तो चार गुना जीरो प्लस में तीन यानी कि तीन। P बराबर एक रखते हैं तो चार गुना में एक प्लस में तीन, या चार और तीन हो गया सात। P बराबर दो रखते हैं तो चार दूनी आठ प्लस में तीन दैट is ग्यारह। तो यहाँ पर आपने देखा आपके पास कैसी संख्याएं आ रही है, विषम आ रही है, तो आप लिखेंगे ओड। इसके बाद है आपके पास बत्तीसवें नंबर पे, जिसमें आपको बोला गया है जो नंबर है वो सात से भाग होता है तो रिमाइंडर हमेशा क्या आएगा। अगर सात से भाग है तो रिमाइंडर हमेशा सात से, शेषफल हमेशा सात से छोटा होगा, तो लेस देन सेवन हमेशा सात से छोटा होगा। आपको बोला है सात से बड़ा है या कम से कम सात होगा या सात से छोटा होगा या फिर ज़्यादा से ज़्यादा सात होगा, तो यहाँ पर आपका सात से छोटा रहेगा। इसके बाद है अगर हम इसको हल करें तो आपके पास हल करने के बाद ये कैसा बनता है, परिमेय संख्या बनती है, अपरिमेय, प्राकृत या फिर पूर्णांक। तो यहाँ पर हम हल करके देख लेते हैं इसको, तो ये आता हमारा दो प्लस में आठ रूट तीन। तो हम देखेंगे कि यहाँ पर ये संख्या है अपरिमेय और ये है परिमेय। परिमेय और अपरिमेय का योग हमेशा होता है अपरिमेय यानी कि इरेशनल नंबर। तो आंसर है इसका बी। इसके बाद है चौंतीसवें नंबर पर आपके पास, जिसमें आपको एच सी एफ और एल सी एम दिया हुआ है, तो आपको वाई बताना है। एच सी एफ आठ है और एल सी एम है अड़तालीस, तो वाई क्या आएगा। अगर आप यहाँ पर एच सी एफ आप अगर चौबीस रखते हैं, एच सी एफ अगर हम चौबीस रखें तो आपको पता है आठ इन दोनों को भाग करता है, तो यहाँ पर इसका एच सी एफ होगा आठ। एच सी एफ हमें निकालने आते हैं और एल सी एम अगर हम देखें तो आठ और सोलह का एल सी एम आपका क्या होगा, आठ जो होता है दो की पावर तीन और सोलह आपके पास होता है दो की पावर, सॉरी हम यहाँ ले रहे थे चौबीस, तो हम लिखेंगे चौबीस जो है वो क्या होता है हमारे पास, दो की पावर तीन गुणा में तीन और सोलह होता है दो की पावर चार। तो एलसीएम जब हम लेंगे तो हम हाईएस्ट पावर लेते हैं, तो दो की पावर चार गुणा में तीन, सोलह तीय अड़तालीस, यानी कि हमारा ए जो उत्तर है इसमें सही होगा। इसी तरह आप बाकी के में देख सकते हैं, सोलह अगर आप रखते हैं तो एच सी एफ सोलह बन जाता है, तो सोलह नहीं हो सकता। आप आठ अगर लेते हैं तो यहाँ तो आठ आ जाएगा आपका, लेकिन यहाँ पर सोलह और आठ का आपका एलसीएम अड़तालीस नहीं आएगा। इसी तरह अड़तालीस ले रहे हैं तो यहाँ एच सी एफ सोलह हो जाएगा, जो और हमें दे रखा है आठ, तो डी भी नहीं हो सकता। इसके बाद है आपके पास दो प्राकृत संख्याएं हैं जिनका डिफरेंस कितना है छियासठ, अंतर छियासठ है और जो एलसीएम आता है वो कितना है तीन सौ साठ। तो आप इन सबका माइनस करके देख लेंगे कि आपके पास छियासठ आता है या नहीं, और एलसीएम निकाल के देखेंगे। तो हम यहाँ पर जब देखेंगे हमारे पैंतीसवें सवाल में हम ले लेते हैं यहाँ पर छोटी संख्या नब्बे और चौबीस, इसका देख लेते हैं हम। आप उसी तरीके से बाकी संख्याओं का भी जो देखेंगे, आपने अंतर निकाला तो दस में से चार गई छः, आठ में से दो गई छः, अंतर आता है छियासठ। इसी तरह आप नब्बे और चौबीस का एलसीएम ले लेंगे तो नब्बे का आप लेते हैं तो यहाँ बनेगा पैंतालीस, ये बना आपका, तो यहाँ आता है आपके पास दो, पाँच और तीन की पावर दो। इसी तरह आप लेंगे यहाँ पर चौबीस जो कि है बारह, छः, फिर से दो लेते हैं तो तीन, दो की पावर तीन गुना तीन। इन दोनों का जब हम एलसीएम निकालते हैं तो हाईएस्ट पावर आ रही है दो की पावर तीन, तीन की पावर दो गुणा में पाँच। तो आप मल्टीपल करके देख सकते हैं, आठ गुणा में नौ गुणा में पाँच, बहत्तर गुणा में पाँच, आपके पास आएगा ये पाँच दूनी दस और पाँच सात पैंतीस और एक छत्तीस, तो ये हमारा तीन सौ साठ बन जाता है। तो इसका मतलब हमारा जो उत्तर है वो होगा बी। नेक्स्ट आपके पास आता है नंबर पाई जो है वो कैसा नंबर है? पाई जो है वो कभी ख़त्म नहीं होता और ना ही कहीं पर जाके आपका रिपीट करता है। तो ऐसी संख्या जो कहीं पर भी जाके आपकी ख़त्म नहीं हो या फिर रिपीट नहीं हो तो वो संख्या हमेशा होती है अपरिमेय संख्या। इसके बाद है एलसीएम है आपके पास इन दो का छः सौ तिरानवे और एचसीएफ आपको निकालना है। तो एचसीएफ जब आप निकालेंगे सतहत्तर का अगर हम लेते हैं तो ये आ जाएगा दिस वन, और निन्यानवे का अगर हम लें तो ये हो गया हमारा दिस वन. आप देखेंगे इसमें कॉमन क्या आ रहा है आपके पास, केवल इलेवन, तो आपका जो एचसीएफ आता है इन दोनों का वो आता है इलेवन। तो यहाँ उत्तर होगा हमारा ए। इसके बाद है यूक्लिड डिवीजन में लेमा जो है, यूक्लिड विभाजन लेमा में आपको बोला गया है यहाँ पर दो पॉजिटिव संख्याएँ हैं, धनात्मक पूर्णांक है ए और B, then there exist unique integer, तो वहाँ पर एक अद्वितीय आपके पास पूर्णांक होगा क्यू और आर, जो कि ऐसे लिखा जा रहा है ए बराबर में पी क्यू प्लस में आर, जहाँ पर आर जो है वो किसको सेटिस्फाई करना चाहिए, आर जो है वो रिमाइंडर होता है, ए और बी के बीच में कभी नहीं होता, ये हमें पता है यूक्लिड से। जीरो के बराबर शेषफल हो सकता है, आपने भाग दिए कई सवालों को, आपको पता है जीरो के बराबर हो सकता है, लेकिन इसमें नहीं है। इसके बाद है आपका, आपको दिया हुआ है कि यहाँ पर एक से बड़ा होना चाहिए, जबकि हमें पता है जीरो भी आता है, तो हमारा एक ही ऑप्शन बचा कि आर जो है वो जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर और बी से छोटा होना चाहिए। इसके बाद हमारे पास है उनतालीसवां सवाल, जिसमें बोला गया है कि ए और तीन जो है धनात्मक पूर्णांक है, तो वहाँ पर एक अद्वितीय आपका पूर्णांक क्यू और आर है जो कि आपके पास बराबर है तीन क्यू प्लस में आर के। ए जो है ये है आपके पास, जहाँ पर आर जो है वो किसको सेटिस्फाई करना चाहिए, आर जो है आपको बताया था कि यूक्लिड लेमा से ये जो है हमारा ये होता है। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास जो उत्तर आ रहा है, यहाँ आपको ये ऑप्शन में थोड़ी इसमें मिस्टेक है, आप लगा लेंगे इसको, यहाँ पर आप ऐसे करेंगे ये आपका, और फिर आप चेक करेंगे आपके किसके बराबर आ रहा है। आप देखेंगे यहाँ वन से थ्री है, ये नहीं हो सकता, यहाँ जीरो के बराबर नहीं आ रहा, यहाँ भी जीरो के बराबर नहीं है, तो हमारा आंसर होगा ए। इसके बाद हमारा चालीसवें नंबर पे सवाल, जिसमें आपको बोला गया है पाँच नंबर की वो बड़ी से बड़ी संख्या फाइंड कीजिए जो कि हमेशा आपको रिमाइंडर शेषफल पाँच दे जब आप उसको आठ और नौ से डिवाइड करें। जब हम आठ और नौ से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास हमेशा रिमाइंडर क्या आना चाहिए, शेषफल क्या आना चाहिए आपका, पाँच आना चाहिए। पाँच अंकों की संख्या हो। अब सारी पाँच अंकों की आपकी, आप इन सभी को तो भाग करके देखेंगे नहीं, एक बार आठ से और एक बार नौ से। हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेते हैं आठ और नौ का। तो आठ का तो हमारे पास होता है दो की पावर तीन और नौ का होता है तीन की पावर दो। तो एलसीएम क्या आ गया इनका, दो की पावर तीन गुना में तीन की पावर दो, तो आठ गुना में नौ यानी कि आपके पास आ गया बहत्तर। अब जो संख्या बहत्तर से आपकी भाग चली जाए वो आपकी क्या होगी, यहाँ पे भाग जाने पर जिसमें शेषफल क्या बच जाए, पाँच। इस सवाल को हम करेंगे तो हमने किया था, आपके पास आया था ये बहत्तर और हम कर रहे हैं नौ सौ निन्यानवे इकतालीस।
अगर हम इसको करते हैं तो हमारे पास रिमाइंडर क्या, शेषफल बचना चाहिए पाँच। तो आपके पास है बहत्तर तो यहाँ आपके पास आ गया सत्ताईस, आपने उतारा नौ। इसके बाद आप इसको करेंगे तीन से तो तीन दूनी छः, तीन सात इक्कीस, ये आपके पास आता है दो, यहाँ आता है, सॉरी यहाँ आता है तीन, ये आता है आपके पास छः। इसके बाद आप फिर से करेंगे इसको चार से, तो आपके पास ये जाएगा आठ पे, तो आप लिख सकते हैं आठ दूनी सोलह, छप्पन और एक सत्तावन। यहाँ पर आप फिर इसको हल करेंगे तो ये आएगा आठ, फिर आपने इसको सोल्व किया तो ये आपके पास आता है तेरह में से, बारह में से आप सात गए तो पाँच। इसके बाद हम फिर इस ऊपर से वन उतार लेते हैं तो अब आपके पास यहाँ पर आता है पाँच सौ छिहत्तर। फिर से हम इसको गुना कर रहे हैं आठ से, तो ये हमारे पास ग्यारह में से छः अगर आप माइनस करते हैं तो ये आता है पाँच। तो यहाँ पर हमारा जो आता है आंसर, हमने कहा था कि आपका जो रिमाइंडर है वो पाँच बचना चाहिए, तो यहाँ रिमाइंडर पाँच बज गया है। अगर हम इस संख्या को भाग कर रहे हैं तो हमारा जो उत्तर होगा वो होगा सी। ये थे हमारे चालीस सवाल जिसमें हमने हमारा जो चैप्टर नंबर वन है रियल नंबर वास्तविक संख्याएँ, उसको पूरा रिवाइज कर लिया है। आप इन सवालों की प्रैक्टिस कीजिए, सॉल्यूशन देखने से पहले आप इन सवालों को खुद सोल्व कीजिए और उसके बाद आप इन सवालों के सॉल्यूशंस देखिए अगर आपसे नहीं होते हैं तो, और इनकी प्रैक्टिस करते रहिए। ये इसी तरह के सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। Thank you.